अब ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी मालूम है, बहुत बार आप लोगों ने सुना होगा सपोर्ट रेजिस्टेंस, सपोर्ट रेजिस्टेंस, जिसको देखो वो सपोर्ट रेजिस्टेंस, इतना सब कुछ आपने पढ़ भी रखा है, है ना। या तो ये एक ट्रेंड लाइन के थ्रू होता है, ट्रेंड लाइन अप या डाउन में भी हो सकती है, या तो सपोर्ट लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, या तो ट्रेंड लाइन या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन। ये दो ही तरीके होते हैं सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस को मार्क करने के। हम लोग जो सबसे ज्यादा रिलायबल है हमारे लिए, जो सबसे ज्यादा इजी है, वो ये वाली टेक्निक है। सबसे ज्यादा यूज इसी का होता है सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस में सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइंस का। price action समझिएगा कि किस तरह के चाहिए, ये भी एक तरह की आप समझ के चलो आर्ट है, मार्केट में ऑलरेडी फॉर्म हो चुकी है। आपके लिए जो सबसे मेहनत का काम होगा ना, कौन से स्टॉक में ऐसे प्राइस एक्शंस बने हुए हैं जो कि अभी हम आपको बताएंगे और वो आपको अपने चार्ट्स के ऊपर जाके फाइंड करने हैं। जैसे कि ये एक एरिया हो गया मेरा सपोर्ट, प्राइस वापस आपका आपके लेवल तक आएगा, है ना। Again down side, highs highs highs, again down side, ऐसे। ये वाला जो एरिया होगा प्राइस बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करेगा इसको, दो से ज्यादा बार होना चाहिए, दो तीन या चार बार होगा। आपकी लाइंस को प्राइस उतना रिस्पेक्ट करे, जो लाइन या जो लेवल आप ड्रॉ करोगे प्राइस वहां पर आकर के रुकना चाहिए। अभी नेकेड आइज के थ्रू काम करना है, सिर्फ आप चार्ट देखोगे, जूम इन करो, जूम आउट करो, जो करना हो करो, एक ऐसी लाइन ड्रॉ करो जो कि सबसे ज्यादा रिस्पेक्टेड हो। एक तो ये तरीका हो गया जिसको कि हम बोल सकते हैं डायरेक्ट वे, और दूसरा फिर इसके अंदर कुछ टेक्निक्स आती हैं, है ना। अभी कोई, कोई भी टेक्निक नहीं, सिर्फ डायरेक्ट वे में। अच्छा, टेक्निक्स नहीं देने के पीछे का रीजन क्या है? इन टेक्निक्स के थ्रू आपको जो लेवल्स फाइंड करने, कम से कम पहले आपको वो तो मालूम हो ना कि हमें किस तरह के लेवल्स चाहिए।
टेक्निक्स तो बहुत आसान है, हम आपको बोल देंगे दो या तीन कैंडल्स ऐसी होती है, उनका हाई या लो मार्क कर लो, या वॉल्यूम्स के कुछ स्ट्रक्चर्स होंगे, वो तो ट्वेंटी वन डेज़ के बाद, अभी नहीं। अभी नेकेड आई से सिर्फ़ आप हमको इस तरह के लेवल्स मार्क करके दोगे। ट्रेंड्स में नहीं होंगे, ये सब आपके हॉरिजॉन्टल लाइंस के पास में ही वर्क करने चाहिए इस तरह से। बाइंग और सेलिंग करनी नहीं है, नो बाइंग नो सेलिंग, कोई बाइंग और सेलिंग नहीं। सिर्फ़ लेवल ड्रॉ करने के बाद में आप देखिएगा कि आपके लेवल्स के पास में प्राइस के क्या मूव्स हो रहे हैं, यहाँ पर किस तरह के मूव मार्केट आपको दिखा रही है। समझ में आया ना? कुछ भी नहीं, ना ही कोई टेक्निक ना कोई टूल, कुछ भी नहीं। सिर्फ़ आप एक लेवल ड्रॉ करोगे और देखोगे कि आपके प्राइस के लेवल्स के पास में मार्केट के क्या रिएक्शंस हो रहे हैं। सिंपली ये जो एक्सरसाइज हम लोग आज इस पूरे वीक अपकमिंग वीक में करेंगे, इसके पीछे का मोटिव सिर्फ़ यही है, एक्चुअली हम लोग क्या फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं, किस तरह के सपोर्ट्स हमें चाहिए या किस तरह के रेजिस्टेंस हमको चाहिए, इसकी पिक्चर क्लियर हो दिमाग में, पूरी क्लियर कट पिक्चर बनी होनी चाहिए। जैसे कुछ स्टॉक्स के अगर हम एग्जांपल लें, वन आवर का Time Frame, अभी आवरली पर ही काम करेंगे, कुछ हमारा वो नहीं होगा, क्या बोलते हैं, डे Time Frame पर अभी हम नहीं आएँगे। देखिए एक ये दो आवरली Time Frame पर ये हमारे स्विंग्स बन रहे ना कुछ, फिर से देखिए हाइस और ये लोस, फिर से हाई, फिर ये लो बन गया, ये स्विंग बना ना, हम इस स्विंग को मार्क कर लेते हैं और जस्ट बफर देने के लिए थोड़ी सी लाइन में दो रुपये पचास पैसे या फिर दस बीस पचास पैसे का आप यहाँ पर बफर दे सकते हो। ये आपका सपोर्ट एरिया बन गया, आवरली Time Frame का है, मार्क कर लोगे आप। वापस से चले आओगे फिर सीधे फाइव मिनट्स के Time Frame पर। हमारा ये काम है कि प्राइस हमारे इन लेवल्स को किस तरह से रिएक्ट करता है। आप ये मान करके चलो अगर ये लेवल्स आपने निकाल लिए, प्राइस यहाँ पर दो से ज्यादा बार टच होना चाहिए, दो बार, तीन बार या चार बार, जितनी भी बार हो रहा है होने दो, हाइज हाइज हाइज। अगर ये लेवल आपने निकाली तो ट्रेड तो हम आपसे करवा लेंगे, बाइंग करना सेलिंग करना है जस्ट एक हमें जस्ट आपको क्या बोलते हैं कि एक डायरेक्शन देना होगा। ट्रेड तो आप कर लोगे, बहुत आराम से करोगे, बहुत आराम से करोगे। ये यहाँ इस लेवल तक पहुँचने में ना बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। इस तरह के लेवल हम जिस जिस आसानी से हम आपको बोल रहे हैं, एक्चुअली इतना आसान होगा नहीं ये निकालना, बहुत काम करना पड़ेगा। फिर आप आवरली टाइम फ्रेम पर आ जाओ, सिंपल वे के हमें लेवल आप फाइंड करके दोगे। जैसे ये वाला देखिए पॉइंट बन रहा है, जे एस डब्ल्यू स्टील है। अब जरूरी नहीं है कि एक स्टॉक में आपको रेजिस्टेंस भी मिल जाए और सपोर्ट भी मिल जाए, समझ रहे हैं। जैसे हम्म, यहाँ यहाँ पर लाइक मान के चलिए कि आपको सपोर्ट्स मिले, बहुत बार होगा कि वहाँ पर आपको सपोर्ट ना मिले, सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस ही मिले। ये ये इस तरह के मूव, जस्ट वाइस वर्सा आप मान के चलिए, जिस तरह के सपोर्ट है वो रेजिस्टेंस। ये कोशिश मत कीजिएगा किसी भी एक स्टॉक के अंदर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों मार्क करने, नहीं, एक ही चीज उठाइए, सिर्फ सपोर्ट या सिर्फ रेजिस्टेंस। आवरली टाइम फ्रेम पर आप मार्क कर लोगे और फिर से आ जाना है आपको लोअर टाइम फ्रेम पर। ये कुछ एक फेक ब्रेकआउट्स भी आपको नजर आएँगे देखने को, फेक ब्रेकआउट्स मिलेंगे। अब जैसे अभी क्या है, अभी तो हमें मालूम है कि जे एस डब्ल्यू स्टील के लेवल्स हैं, कुछ कुछ हम इस एरिया को मार्क कर सकते हैं, आप मार्क कर लोगे, लेकिन हो सकता है लाइव मार्केट जो हम लोग लाइव मार्केट में जब हम लोग काम कर रहे हैं इस तरह के ब्रेकआउट्स हैं, तो लोअर टाइम फ्रेम के price action में अगर हमें एंट्रीज के कंफर्मेशन मिल रहे हैं तो हो सकता है स्टॉप लॉस हमारा चला जाए, उसको कंसिडर करेंगे, जा सकता है स्टॉप लॉस। लेकिन एक एरिया जब मार्क करने की बारी आएगी तो फिर हम इसी तरह से मार्क करेंगे। फाइव मिनट्स पे आप देखिए, अब यहाँ पर इतना बड़ा मूव हुआ है, यहाँ कहीं पर भी कोई एंट्री के सिम्टम नहीं, प्राइस गिरा हो सीधे अपने लेवल के अंदर चला गया। अब कहीं कि प्राइस ने कोई सपोर्ट ब्रेक किया हो या इवन कोई सिंपल छोटी सी मदर कैंडल ब्रेक कर दी हो, कुछ नहीं हुआ ना। यहाँ पर देखिए प्राइस ने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट किया, हमें क्या, हमें कुछ नहीं। अभी हमने जो लिखा था सपोर्ट या रेजिस्टेंस के पास में अगर कुछ होगा तो इसका मतलब है कि एरिया के पास में ही आप कुछ भी करोगे, एरिया के पास में ही करोगे। इस तरह के पॉइंट्स बिल्कुल एग्जैक्ट पिक्चर क्लियर होनी चाहिए कि हम लोग जब मार्केट में जाएँगे तो हम क्या फाइंड करने जाएँगे। ये देखिए इस तरह के लेवल्स, जो पॉइंट आप मार्क कर दोगे तो प्राइस वहाँ पर आकर के रुकना चाहिए, जिससे कि आपको मालूम हो कि यहाँ पर प्राइस एक दो तीन चार और इसके पहले पाँच छह बार रुका है। तो क्या हो सकता है, कुछ भी होगा, बाइंग और सेलिंग यहीं से होगी ना। अब सारा का सारा डिसीजन जो हमको लेना है हमारे इन एरियाज के पास में लेना है। डिफॉल्ट एरिया हमने सारे के सारे छोड़ दिए, जहाँ पर स्टॉप लॉसेस जाने के चांसेस ज्यादा होंगे वो हमने सारे छोड़ दिए। हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है इस एरिया के नीचे, वो भी जब हमको हमारे एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिलेंगे तब।
एंट्री की कंफर्मेशन, price action और आपके सपोर्ट, रेजिस्टेंस, ट्रेंड, ये ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हो गया, स्टॉक सिलेक्शन हो गया, सब बहुत दूर है अभी। फर्स्ट स्टेप में अभी सिर्फ इस तरह के आप लेवल हमें मार्क करके दोगे, भले ही आप कितने भी दिन से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो। अगर क्लास में आए हो आप सीखने या समझने के लिए, कुछ भी पढ़ने के लिए आए हो ना, तो हम ये मान करके चलते हैं कि कहीं ना कहीं एग्जीक्यूशन में कुछ प्रॉब्लम हो रही होगी ना, वरना इतना फालतू तो टाइम है नहीं किसी के पास कि आकर के क्लास में बस यूं ही बैठेगा टाइम पास करने के लिए। तो उस प्रोसेस को फॉलो करना होगा, है ना। जो चीज़ हम समझा रहे हैं ना, जो चीज़ क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह के लेवल निकाल करके दो। अच्छा, इससे कुछ बेनिफिट्स आपको होंगे। इन एक्सरसाइजेस के बेनिफिट सबसे ज़्यादा ये होंगे कि आप, आपसे हम जो काम कराएंगे तो आवरली Time Frame है, हम जो आपसे काम कराएंगे वो डेली Time Frame का होगा। बट जब आप डेली Time Frame पर काम करने जाओगे तो आपको मालूम होगा कि हमें वहां पर भी किस तरह के लेवल्स चाहिए। तो जो काम हम लोग आवरली पर कर रहे हैं, सेम price action आप हमें फाइंड करके दोगे डे Time Frame पर। अगर आवरली इतना स्ट्रांग है तो फिर डे Time Frame कितना स्ट्रांग होगा। वहां पर जब हम लोग काम करेंगे तो कुछ टूल्स देंगे हम आपको, कुछ टेक्निक देंगे, है ना। प्राइस एक्शंस के साथ साथ में वहां पर जब आपने टूल्स की प्रैक्टिस भी कर दोगे तो भी मजा आ जाएगा, है ना। वो एक तरह से ब-, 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 बोल सकते हैं कि लेवल्स और भी ज्यादा ब-, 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 क्या बोलेंगे, फिल्टर होकर के आएंगे आपके पास। विक लेंगे बिल्कुल, एज एग्जैक्ट जो विक होती है ना, लोवेस्ट लो पॉइंट, हमें बॉडी नहीं चाहिए, हमें एग्जैक्ट लोवेस्ट लो पॉइंट चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए मार्क हुआ है, ये तो फेक ब्रेकआउट है ना, इसको हमने कंसिडर कर लिया, लेकिन है तो सपोर्ट ही ना। देखिए बिल्कुल हम लो टू लो ले, लो लेंगे, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर देखिए ये अच्छा एग्जाम्पल है, ये देखिए हमने सिर्फ बॉडी ले ली, बॉडी नहीं, हम पूरा वीक लेंगे जहां तक, जहां पर प्राइस मूव करके गया है लास्ट टाइम, लास्ट टाइम तक, मतलब यहां तक के ऑर्डर एग्जीक्यूट हुए हैं, मार्क कर लेंगे, छोड़ दो मार्क करके। और एग्जांपल लेते हैं, आवरली Time Frame, ये देखिए ये कुछ रेजिस्टेंस एरियाज है, ऑलरेडी मार्क्ड है, हाइज हाइज हाई हाई, एक दो तीन चार। क्या करेंगे, बहुत ज्यादा चांस होगा कि प्राइस आपका अगर ब्रेकआउट मारे तो यहाँ से भाग जाए। बाइंग और सेलिंग तो भी करनी नहीं है, सिर्फ आपको इस तरह के लेवल, लेवल ही आइडेंटिफाई करने हैं। जितने ज्यादा से ज्यादा चार्ट के ऊपर आप आइडेंटिफाई करोगे, जितने ज्यादा चार्ट के ऊपर, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा।
है ना? और अभी दिमाग से बिल्कुल ये बात निकाल दीजिएगा कि हमें बाइंग करना है, सेलिंग करना है, ये बिल्कुल ही आउट हो जाएगी सारी चीज़ें। अंबुजा सीमेंट, अंबुजा सीमेंट में क्या है, ये वाला पॉइंट सपोर्ट एरिया है, क्लियर। देखिए कितने स्मूथ पॉइंट्स हैं, कॉन्फिडेंस आता है इससे, आपको खुद ही लगेगा कि जब आप काम करने जाओगे ना तो इन लेवल से आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और ये याद रखिएगा बिना किसी हेल्प से आप ये काम कर रहे हो, सिर्फ नेकेड आई से। प्राइस जिस तरह से सपोर्ट्स ले रहे हैं ना, यहाँ पर देखिए सपोर्ट सपोर्ट अगेन प्राइस फिर से आ गया, फिर से प्राइस आ गया, खुद आपको कॉन्फिडेंस आएगा अरे इतना तो ये ऊपर जा रहा है, अगर इसने नीचे की तरफ कहीं हमको ब्रेकआउट दिखा दिया तो क्या मूव इसके अंदर आपको मिलेगा। इतनी पूरी जगह खाली है, मतलब जितने भी ऑर्डर्स वगैरह हैं अपने सब यहाँ पर पड़े होंगे ना कहीं ना कहीं, स्टॉप लॉस का ऑर्डर हो सकते हैं या फिर नए ट्रेडर्स हो या नई क्वांटिटीज के साथ में ट्रेड करने के लिए बैठे हो, प्राइस तो नीचे तो आएगा ही, और अगर ऊपर जाना तो फिर ये ऊपर चला जाए तो स्टॉप लॉस ले लेगा हमारा। लेकिन जब ये नीचे की तरफ आ रहा है ना, लोअर Time Frame पर आप देखोगे तो आपको और स्ट्रॉन्ग ये पॉइंट समझ में आएंगे। देखिए किस तरह से प्राइस हमारा रुक रहा है उस जगह पर आके। अब ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, आप इन पॉइंट्स के नीचे ट्रेड मारो, इसके नीचे जाए स्टॉप लॉस चला जाएगा, पॉसिबिलिटीज बहुत कम होती है, स्टॉप लॉस चला जाएगा। अब जाने को तो ये भी हो सकता है कि आप यहाँ से बाई करो, उसमें भी स्टॉप लॉस चला जाए, प्राइस हमारा नीचे गिर जाए, लेकिन मालूम है कि प्राइस सपोर्ट ले रहा है, ऊपर जाना होगा तो ऊपर चला जाएगा, गिरेगा तो ये गिर जाएगा। सिंपल वे में सिर्फ और सिर्फ अभी इतना काम करना है। देखिए मंडे से लेकर के फ्राइडे तक पांच सेशन आपके पास होंगे। एक दिन में कम से कम आप हमें दस चार्ट मार्क करके शेयर करोगे। दस चार्ट का मतलब हो गया पांच चार्ट्स में बाइंग, ये सॉरी पांच चार्ट में एक बिफोर और एक आफ्टर का लेवल, क्योंकि चार्ट्स बहुत सारे हो जाते हैं। एक आप बिफोर का लेवल मार्क करके दोगे और एक आफ्टर का। बिफोर एंड आफ्टर का मतलब कि मार्केट स्टार्ट होने से पहले तीन एग्जांपल तो हमने आपको अभी ही दे दिए। ये लेवल हो गया ना अपने, ये हो गया बिफोर का। मार्केट जब क्लोज होगी उसके बाद आप हमें एक स्क्रीनशॉट लेकर के दोगे, मतलब अंबुजा सीमेंट के आपके पास दो स्क्रीनशॉट बन जाएंगे और पांच स्टॉक मतलब दस स्क्रीनशॉट आपके पास बन गए। एक दिन में दस बनेंगे, बहुत आसानी से बन जाते हैं, बनेंगे जरूर बनेंगे। निफ्टी फिफ्टी तक ही सीमित मत रहना, एफएनओ तक चले जाना। जो स्टॉक आपका पांच सौ रुपए से ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहा है और वॉल्यूम्स ठीक ठाक आ रहे हैं, उसके अंदर आप मार्क कर लो। एक दिन में इसी तरह से आपके पास करीब पचास चार्ट होंगे।
समझ गए ना? मतलब एक दिन में दस आपने मार्किंग्स किए तो पाँच पाँच दिन हो गए पूरे तो five into ten fifty charts हो गए। फिफ्टी चार्ट्स आप हमें नेक्स्ट क्लास से पहले मॉर्निंग में या फिर इवनिंग में आप हमें सबमिट करोगे। उसके बाद फिर हम एक स्टेप और आगे की तरफ़ बढ़ेंगे। लेकिन सभी लोग याद रखिएगा, जितनी भी ये पॉइंट्स हम डिस्कस कर रहे हैं ना अभी, सबका एक प्रोजेक्ट वर्क बना लेना है, एक डायरी या फिर एक पेन लेकर के बैठा करिए, जो भी चीज़ हम बोल उसको लिख लिया करो। सबका एक डॉक्यूमेंटेशन अपना कंप्लीट करते चले जाओ। और उसके बाद में लास्ट के जब सेशंस होते हैं तो एक तरह से ये भी होगा ना कि आज से छः महीने सात या फिर आठ महीने के बाद में जब आप याद करो कि क्लास में क्या क्या पढ़ाया गया था तो हो सकता है आपको याद ही ना हो। ये हमारा काम कहने के, लेकिन बहुत से ग्रुप में हो सकता है। ऐसे भी अपने पास मेंबर्स हों जिनको शायद पेन, पेंसिल और डायरी लेकर के बैठने की ज़रूरत ही ना हो, उनको याद होता हो। लेकिन पेन, पेंसिल एक डायरी लेकर के बैठी जो चीज़ें हम बोले ना उसको लिख लो, ताकि कुछ दिन के बाद में जब आप क्लास को रिकॉल करने की कोशिश करो तो चुपचाप एक बार डायरी खोलो, याद समझ में आ जाए कि हाँ फ़र्स्ट डे हमने ये ये चीज़ पढ़ी थी, सेकंड डे ये हुआ था, इसके बाद में जब सिलेबस स्टार्ट हुआ तो ये ये हमारे वीडियोस थे, वीडियोस के बाद में फिर ट्रेड एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो गया, ट्रेड ट्रेड एग्जीक्यूशन में ये ये ट्रेड स्टॉप ट्रेड किए थे, डेट है, स्टॉप लॉस है, टारगेट है, सारी चीज़ें, एक पूरा डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए आपके पास। जिस तरह से हम लोग स्कूल्स वगैरह में पढ़ते हैं, कोचिंग में पढ़ते हैं ना, पूरी तरह से एक डॉक्यूमेंटेशन बना लीजिएगा अपना। कल भी हमने आपसे कहा था बताने के लिए चीज़ें इतनी कम है ना, हो सकता है पूरा का पूरा सिलेबस हम खत्म कर दें आपका एक दिन में। अब ये वन आवर का टाइम फ्रेम, ये सब क्या सपोर्ट और ये ट्रेंड लाइन और सब इस हॉरिजॉन्टल लाइन से बताने में कितना ही टाइम लगेगा हमको, आधे घंटे से भी कम टाइम में हम ये बता देंगे। अब जो टाइम जाएगा ना, ये जाता है प्रैक्टिस में। पूरे दिन आप बैठोगे और दस मार्किंग जब आप उनको करके भेजोगे ना, तो पाँच दिन के बाद आप जब इतने सारे चार्ट्स में मार्क करके शेयर कर दोगे तो आपके पास अपना एक एक्सपीरियंस होगा इस तरह के सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस को मार्क करने का, जो कि शायद अभी तक आपने ना किया ना किया हो शायद। और बिल्कुल सही लेवल होने चाहिए। शुरू में हमने कहा था ये एक तरह की आर्ट है, हो सकता है इतनी अच्छी तरह से इतना बढ़िया क्लियर कर लेने के बाद में भी कुछ लोगों की कुछ हमें जो सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस है ना, कुछ इस तरह के समझ में आए या ऐसे लेवल्स में मार्क करके शेयर करें, तो इस तरह के नहीं, बिल्कुल नॉच पॉइंट्स होना चाहिए। नहीं हो रहा फाइंड करो, एक नहीं होगा ना, दूसरा नहीं होगा, तीन तो हम ही ने दे दिया आपको। ये देख रहे हैं ना प्राइस, देखिए किस तरह से रोक रहा है वहाँ पर जाकर। ये जब गोल्डन एरा होते हैं, मार दो शॉर्ट। अंबुजा सीमेंट अगर आपको इस लेवल के नीचे मिले ना, कर दो शॉर्ट, बहुत कम चांस है कि इसमें लॉस होगा।
H D F C bank, ये लीजिए। ये सब देखने भर की चीजें हैं। आपको लगेगा कि ये मतलब शुरुआत में लगेगा कि ये सपोर्ट वगैरह ये सब क्या है। एक, एक टाइम पर जाने के बाद में आप हो सकता है टेक्निकल्स को सब कुछ भूल जाओ, छोड़ दो, सिर्फ चार्ट देखो और मार्किंग कर दो। हमें मालूम है H D F C bank इस लेवल के नीचे आया ना, मूव दिखा देगा। बहुत सारे ऑर्डर्स पड़े हुए हैं, जैसे यहाँ पर देखिए, बिना फिल किए ये ऊपर जा ही नहीं सकता, आएगा ये नीचे ही आएगा, समझ रहे हैं? ये सब ऑर्डर्स पड़े हुए हैं। क्या चीज़ हम आपको समझाना चाह रहे हैं ना, एक पॉइंट ऑफ व्यू आपका चेंज होना चाहिए। मार्केट को देखने का एक जो नजरिया है, लेवल्स को मार्क करने का एक जो नजरिया है, वो चेंज होना चाहिए। जो भी पॉइंट आप मार्क करोगे, जो लाइंस आप मार्क करोगे ना, उसको कुछ कुछ सेटिस्फेक्शन आपको मिलना चाहिए। लेवल मार्क करने के बाद में आप सेटिस्फाई हो उससे, हमें सेटिस्फाई नहीं करना है कि चलो मार्क करके स्क्रीनशॉट लेकर के हम शेयर कर देते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। ये नहीं, लेवल मार्क करो, आपको वो सेटिस्फाई करना चाहिए। मतलब इतना कॉन्फिडेंस आपके अंदर बिल्ड होना चाहिए। यहाँ से जब हम बोलें कि ये आपका ड्रॉ किया हुआ लेवल है, आप ट्रेड मारो, तो उसमें कोई भी हिचकिचाहट ना हो। हाँ मार देंगे हम, कॉन्फिडेंस था इसीलिए तो हमने मार्क किए, मार्क करने के बाद ही आपको शेयर किए, हम ट्रेड भी मार देंगे, समझ रहे हैं। अब H D F C bank हमको इसके नीचे मिल जाने दो, अगर मार्केट कंडीशन उस दिन सही रही तो H D F C bank को ट्रेड कर देंगे। अगर सारी कंडीशंस में H D F C bank fulfil रहा मंडे को, हम इसको ट्रेड मार देंगे, और जो शॉर्ट साइड की तरफ ही ट्रेड मारेंगे अगर ये हमको मिलता है तो। ये लेवल इतने स्ट्रॉन्ग लेवल्स होते हैं, ये देखने से पता चल जाएगा। देखिए ना तो हमने यहाँ पर कोई volume का बहुत बड़ा एनालिसिस किया, ना हमने प्राइस का volume का एनालिसिस किया, जस्ट हमने आपके सामने वन आवर का Time Frame ओपन करके दो लाइन डाल दी। ये पॉइंट ऑफ व्यू का फर्क होगा। यही आपको विकसित करना है अपना, इसी को डेवलप करना है जितना ज्यादा हो सके, खूब प्रैक्टिस करो। अच्छा दस स्क्रीनशॉट आप डेली के निकालोगे, इसका मतलब ये नहीं कि दस ही आप मार्क करोगे, जितने ज्यादा से ज्यादा हो सके मार्क करो, उसमें से जिस पर भी आपको कॉन्फिडेंस हो कि हाँ ये सही है, वो हमें शेयर कर दो आप, मिल जाएंगे आपको। ये देखिए क्या है, ये सब रेजिस्टेंस एरिया ही तो है, लीजिए हाइज मार्क कर लो ना। अभी मैंने बताया था ना, एक चार्ट आप ओपन करोगे तो जरूरी नहीं उसमें सपोर्ट ही मिले या रेजिस्टेंस ही मिले, एक चीज कंपलसरी या तो रेजिस्टेंस मिल जाएगा, सपोर्ट मिल जाएगा, मार्क करो रेजिस्टेंस है। अब हम देख रहे हैं ना, ये आज थोड़ी ना प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ गिरा है या आज ही गिरा, ये तो पिछले तीन चार बार यहाँ से गिर चुका है ना, यहाँ से भी गिरा, यहाँ से भी गिरा, यहाँ पे देखिए और फिर से आया। अब अगर इसको ऊपर जाना है तो क्या करना होगा बताइए? अगर प्राइस को यहाँ से ऊपर की तरफ जाना है तो लेवल का ब्रेकआउट कर दे और ऊपर चला जाए। फिर से इसने क्या किया, अभी वन अब फाइव मिनट का Time Frame हम लगाते हैं तो अब बाकायदा यहाँ पर हमें एंट्रीज मिल जाएंगी, हम ट्रेड मार सकते हैं।
ठीक है ना? ये आपका सबसे पहला टास्क होगा क्लास का। इस तरह के लेवल आप मार्क करोगे, मार्क करने के बाद हमें शेयर करोगे। माइक सभी लोगों के हम कर लेते हैं अनम्यूट। कुछ अगर क्वेश्चन है किसी जगह पर आप फंस गए हो या लेवल्स में कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ कोई डाउट हो तो फटाक से क्लियर कर लीजिए। सिंपल है, सिर्फ चार्ट ओपन करो, लेवल मार्क करो। ये कौन सा है? एस बी आई एन लीजिए, क्या चाहिए और? नहीं, ये इतना साफ नहीं है। ये वाले जो पॉइंट्स है ना, यहाँ पर प्राइस आपका कंसोलिडेट कर जाएगा फिर से। ये वाला जो एरिया है ये तो सही है, लेकिन यहाँ तक कंसोलिडेट कर जाएगा ये वाला पॉइंट, इसको छोड़ दो। वो देखने से ही कोई कोई टेक्निकल आप इसके अंदर नहीं लगाओ, कोई अपना दिमाग ज़्यादा नहीं लगाओगे, बस वो सेटिस्फाई हो जाएगा। आप देखने से ही वो आपको समझ में आ जाएगा कि लेवल सही है या गलत, समझ में आना चाहिए। जी बोलिए। ओके, सो कोई हैंड राइज नहीं है। एक और मिल जाए, ये ब्रिटानिया है, लो ब्रिटानिया देखिए क्या लग रहा है, है ना? आप ट्रेड मार दोगे उसके ऊपर, इतना प्यारा लेवल है ये, आप ट्रेड मार दोगे यहाँ से। वो कुछ नहीं कर रहे अभी ना तो हम लोगों ने volume देखी ना हम डे Time Frame पर गए, कुछ नहीं किया, कोई टेक्निक नहीं लगाई, सिर्फ मार्क करके छोड़ दिया। गारंटी है हंड्रेड परसेंट, इसके नीचे जो भी ये देखेगा कि ब्रिटानिया आ गया, ट्रेड मार देगा। मार्क करके रख लो। अभी जितने भी हमने स्टॉक्स बोले ना, सबको उठाओ, मार्क करके छोड़ दो। ये देखिए हैवेल्स है, हैवेल्स के अंदर जो डार्क जोन है अपना, हम्म, ये वाला, ये सपोर्ट एरिया है। क्लियर? जितनी ज्यादा से ज्यादा हो सके। और ज़रूरी नहीं है कि एक स्टॉक को देख करके आपको दो मिनट में मार्क ही करना है, थोड़ा सा देखो आगे पीछे उसको देखो, देखने के बाद में समझ में आएगा। कुछ अगर प्रॉब्लम होती है किसी को तो चार्ट में शेयर कर देना, है ना, कि ये हमने मार्क किया, इसमें एरिया कौन सा होगा, हमने ये वाला मार्क किया है बट कंफ्यूजन है, हो सकता है शायद ये वाला मार्क हो। अगर आपको लगे कि हमारी हेल्प लेनी चाहिए तो चार्ट हमें शेयर कर दीजिएगा, उसको हम देख करके आपको बता देंगे।
सर ये चार शेयर शेयर कहाँ पे करना है?
टेलीग्राम पर शेयर कीजिएगा, सेम नंबर है अपना।
अच्छा अच्छा। और सर ये ट्रेडिंग व्यू का ही शेयर करना है?
हम्म। जिस पर आपके हाथ सेट हो, हमारा हाथ ट्रेडिंग ऊपर सेट है।
ठीक है सर।
सर अच्छा जैसे लेवल्स हमें बिल्कुल सीधे सीधे अभी जैसे आपने रेक्टेंगल स्टाइल के दिखाए थे तो उस रेक्टेंगल स्टाइल के मेरे को जो है ना अ, नहीं मिले अगर तो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाए तो चलेंगे क्या?
हम्म। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल सिंपल होने चाहिए, सीधे इस तरह के।
अच्छा अच्छा जैसे इसमें इसमें इसके ऊपर वाला है जहाँ से ये विक बन रही है तो ठीक है सर वो तो मैं भेजूँगा ठीक है ओके।
हम्म। है ना? हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, समझ आएगा। बढ़िया है। अब इस तरह से करते नहीं है काम। अब वन आवर के Time Frame पर हमने ओपन कर लिया, देखिए लेवल्स ही मिल रहे हैं अच्छे खासे। और ये सब क्या है, हमने वन आवर पर नहीं मार्क किया, सब हायर Time Frame के मार्क हैं। हायर Time Frame पर आपके सही होंगे ना तो लोअर Time Frame पर ऑटोमेटिक से हो जाएँगे। ये देखिए, ये सब नौकरी वगैरह हमने डेली Time Frame पर मार्क कर रखा है। आवरली पर देखिए कितना प्यारे प्यारे लेवल्स बना रहे हैं लोग। ये देखिए इंडसइंड बैंक है ना। चलिए, तो आई होप कि सारी चीज़ें आपको समझ में आएँगी, है ना। तो इस पूरे वीक में कोई टेक्निकल नहीं, कुछ भी नहीं, कोई हिंट वगैरह नहीं, डायरेक्ट हमने आपको बोल दिया है कि इस तरह के लेवल आप में निकाल करके दोगे, एकदम प्योर। जहाँ पर भी देखोगे प्राइस एक्शंस बन रहे हैं वो एरिया आप मार्क करोगे, लाइव मार्केट में उसको वॉच करोगे, एक बिफोर और एक आफ्टर, ये दो स्क्रीनशॉट लेकर के हमें शेयर करोगे, ठीक है ना। जस्ट फिर से बोलिए।
सर सर कल की क्लासेस हमारी मिस हो गई है।
हम्म, कल की क्लास में ऐसा कुछ नहीं था, वो एक इंट्रोडक्शन क्लास थी।
हाँ इसलिए अच्छा।
हाँ
इसलिए हमारा थोड़ा मिस हो जाएगा क्लास क्योंकि हम ड्यूटी आवर में रहते हैं ना इसलिए।
हाँ हाँ, अच्छा।
तो तो वो कैसे मेंटेन होगा सर?
क्लास आपकी अगर कोई मिस हो जाती तो हमें आप इन्फॉर्म कर दीजिएगा, बस
हाँ। Okay sir okay.
बस इन्फॉर्म कर दीजिएगा। सिलेबस हम सारा शेयर ही करेंगे।
सर अच्छा क्ला सर ये क्लास तो इसी टाइम
हम्म हम्म।
Okay.
होनी है ना एवरी डे नाइन पी एम?
हाँ, नाइन पी एम पर होगी।
जैसे किसी दिन हम लाइव मार्केट में भी होगी क्या?
लाइव मार्केट में देख लेंगे, जिस दिन मार्केट सही होगी लाइव मार्केट में कर देंगे।
अच्छा ठीक है।
हम्म,
सर वीक में टू डेज़ है ना?
हाँ, टू डेज होगी,
गुरुवार और शुक्रवार।
शुक्रवार जी।
सर ये गुरुवार और शुक्र गुरुवार और शुक्रवार कौन सी क्लास ये वाली तो आपने फाइव डेज बताई है ना नाइन पीएम जो होगी।
गया ये गया फाइव डेज। हाँ, वीक में टू डेज होगी, थर्सडे और फ्राइडे।
अच्छा।
थर्सडे और फ्राइडे वीक में टू डेज़ चलते हैं।
तो आ, आ, आज जैसे हो गई और अब नेक्स्ट नेक्स्ट वीक में थर्सडे और फ्राइडे ही होगी बस।
हाँ थर्सडे और फ्राइडे। पूरे भी काम करिए, आपको लग रहा है कि बात करनी चाहिए, डिस्कशन अगर आपको लगे कि नहीं करना चाहिए, कहीं रुक रहे हो, फंस रहे हो, तो हमसे बात कर लीजिए आप।
अच्छा, टेलीग्राम पे भी सर कर सकते हैं कन्वर्सेशन?
हाँ हाँ टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिए आप, Whatsapp पर मैसेज कर दीजिए। बाकी चार्ट्स वगैरह जो शेयर करने हैं उसके लिए आप सॉरी टेलीग्राम पर शेयर कर दीजिएगा।
सर जैसे अपने स्टूडेंट्स वगैरह के जैसे नाम तो आपने सेव कर ही लिए होंगे ना, पता चला है कि मैसेज।
चार्ट्स हाँ। हाँ सब सेफ है, सब सेफ,
Okay sir.
सब सेफ। ये गया नीचे। क्लास खत्म होने के बाद में G R T U S D T को ओपन करके और ये वाला लेवल नीचे की तरफ वॉच कीजिएगा। ये वाली जो कैंडल बनी है ना अपनी सात पैंतालीस की, इसके नीचे प्राइस अगर गया तो मूव मिलेगा आपको। समझ रहे हैं? ये आवरली टाइम फ्रेम पर ही मार्क किया हमने। ये देखिए,
सर मिनिमम कितने पॉइंट रिक्वायर्ड हैं? तीन तीन?
दो से ज्यादा होने चाहिए, दो तीन या चार, हाँ ऐसे।
दो से ज़्यादा। हम्म, अच्छा।
चलिए क्लास क्लोज करते हैं पर हम लोग। गुड नाइट, और कुछ भी अगर डाउट होता है तो हमें Whatsapp पर आप।